फिल्म के शुरुवात होती है ड्राउनी जिंगल सी जहां एक आदमी डरा हुआ भाग रहा था उसके हाथ में गन भी थी जहां तभी आकर एक विंपायर उसी काट लेता है जिसकी बाल नहीं थी और काफी ड्राउना नग रहा था क्योंकि बड़े बड़े खोफनाग दात थी विम्पायर गिनहीं इंसानों का खुन पिनी वाली अभी इससे पहले कि विम्पायर उसकी तरह नों पी जाता है तब यहां सरज निकलाता है जिसनी सकी खूब अमिबाता है जो इस मुवी का नाम भी है। इसके बाद हम एक लड़की स्टैन को देखते हैं। जिसे उसकी मौम जगाने के लिए आई ती नाश्ता करने के लिए। वो नाश्ता कर ही नाता कि तभी उसकी होश उठ जाती है। कि उनकी सारे बाल उतर गी थी। साथी चीरा भी काला पढ़ने लगा था। उच्छी सेकंड्स में उसकी पूरे फैमली वारी की। अब यहां हम जान पाते हैं कि इस्टैन का बुरा सपना था। पर हकीकत में भी उसकी माबब जिन्दा नहीं थी। उसने जैसी देखा वैसे उसके माबब की मोत हुए और अब वो अपनी दादा के साथ उनकी गर पर ही रहता है। पर फोजीयों ने की बज़र से वो तोड़ा सथ थी। इसलिए उनका बरताओ स्टैन के साथ अच्छा नहीं था तो यह भी उन्हें खास पसंद नहीं करता था। अब हर रोस की तरह व एक शेरिफ थी। उस पर दोनों को काफी गुसा आता है। वाहिर आकर ऑफिजर स्टैन को कहता है कि अब तो तुम्हें छोड़ रहे हैं पर आगे से कोई छूट नहीं दी जाएगी। स्कूल में तीनों शिरार्ती लड़के स्टैन के दोस्त को भी परिशान कर रहे थी। तबिया स्टैन आकर उसे पर चाहा देता है। यह लोगों की लड़ाई होनी लगी थी। क्योंकि यह सिर्फ आज कहीं नहीं रोस का काम था। उनकी लड़ाई बढ़ती कि तबिया टीचर आकर उन्हें अन्य दिलत कर दी थी। यह हम एक लड़की रॉक्सी को देखते हैं जो पहले स्टैन की यह दोस थी पर उसे चोड़कर अब वो शिरारती ग्रूप की साथ मिल गए यह अभी भी उनके साथ ही है जिब कि वो लोग उसके साथ अच्छा परताओं नहीं किरती स्टैन और उसका दोस थोड़ा इंजॉाई करने के लिए बाहर आगी थी। जिस बी स्टैन केहता है कि मेरे ख्याल में ऐसा कुछ नहीं है अच्छी जिनकी गुजारने का सब को हाक होता है इसमें कोई बुराई नहीं है वो घर जाकर भी रॉकसी के बारे में ही सोच रहा था कि तबी उसके गादा जी उसी बुला लेती है गास काटने के लिए तो वो अपने डौक को बाहिर लाता है बानने के लिए जहां तब यह चानक डौक का बरताओ बदल जाता है क्योंकि वो लगतार शेट की तरफ देखकर पहुंकि जा रहा था स्टैन को करपन लगती है इसलिए वो चेट करनी शेट की अंदर जाता है जहां उसे इंसानी दाथ मिलते हैं ज इस तरह से उसके जान मच पाती है स्टैन उसे दंकी देनी लगता है कि चूप जा बाहिर जाओ वरना मैं अपना डौक तुम्हारे ऊपर छोड़ दूगा दिंकी की बावा जोद भी जिब वो बाहिर नहीं आता तो स्टैन अपना डौक छोड़ ही देता है जो भाग पाकर शेट की अंदर चिला जाता है अब वो गया तो ठीक ताकी था पर वापिस उसका सरी आता है जो देखकर स्टैन एकदम काफी टिर जाता है यूँकि उससे समझ लेग गई थी कि यहां कोई मजाक नहीं जिल रहा बलकि कोई बड़ी गड़बड है इसलिए वो हत्यार लेने गर की अंदर जाता है जहां उसकी दादा उसी रोकर डॉक के बारे में पूछती है तब स्टैन उन्हें सारी बात बता दीता है कि वहां शेट में कोई राक्षिस कोई जानवर है उसने हमारे डॉक को मार डाना है और उसकी दादा को जड़ब यकीन नहीं होता पर जब वो चेट करने बाहर जाती है तो अपनी डॉक का कटा हुआ सर देकर यकीन उनको हो चुका था उन्हें गुस्सा आ गया था इसी है स्टैन की मना करने की बाद भी वो शेट में चले ही जाते ही अगली पल जमीन पर आके गिरती है जिनकी पीट पर विमपायर ने हमला कर दिया थ पुलिस को बता नहीं सकता था क्योंकि वो उर्टा इसी जिल में बन गिरती ही रात को जब वो सूने की कोशिश कर रहा था तो तब भी कोई उसका दिर्वाज़ा खोलनी लगता है जो नहीं खुलता क्योंकि लॉप था फिर शेट से विमपायर उसे बुलानी लगता है और भी अपनों टाइस होकर शेट की तरफ जानी लगता है जैसी ही वो शेट का दर्वाज़ा खोलता है विमपायर एकदम उस पर जपट पड़ता है लेकिन तबे चौंकर उसकी आंग उल जाती है क्योंकि ये बस उसका बुरा सपना था अगले दिन स्कूल में वो सब बुलान का लेडर मारबल आ जाता है वो रॉक्सी को चड़ाने लगता है कि तुम एक बुजिल डर्फोक इंसान के साथ बेटी हुई है अब उनकी जाने के बाद तब यहां स्टैन का दोस्त आ जाता है जिसी देकर रॉक्सी वहां से जा चुकी थी तब स्टैन अपने दोस्त पर ग उदेर स्टैन विंपायर का सामना क montón करने के लिए एक बेट लेकर जाता है वो बहुत ही पहादोरे से गया होता है वर एक तमसे शेड्वक दर्वाथा तोड़कर विंपायर जैसी उससे पकड़ता है वो काफी टॉल किया था लेकिन दूप निकल रही थी जो जैसी विंपा स्टेन उसी सारी बार तो बता दीता है पर उसी फिर भी एकीन नहीं होता हूँ कहता है कि अगर यह सच है तो साबिट करके दिखाओ। वो यह किकर शेट की तरफ बढ़ जाता है कि मैं भी तुमारा वो मॉंस्टर रेखना चाहता हूँ। जैसे उसका भयानक चीरा देखता है उसी एकीन हो चाहता है वो डर भी गिया था जिसकी बाद दोनों दोस्त मिलकर लकडियां लगाकर दरवाजे की उस शेट को बन कर दीती है। स्टैन उससे कहता है कि मुझे मशूरा दो कि मुझे क्या करना चाहिए। जिसपर उसका दोस्त जवाब देता है कि ऐसा करते हैं उन शिरारती लड़कों को यहां लाकर बन कर दीती है। जिससे मेरा बदला भी पूरा हो जाएगा साथ ही आगे सी किसी को परिशान भी नहीं करेंगे क्योंकि जिदा ही नहीं बचेंगी। स्टैन को भी ड्रेड लगने लगा था कि कई यह किसी को विमपायर की बारे में बटा ना दे। पर उसका दोस्त भरूसर दिलाता है कि भी फिकर रहूं मैं ऐसा कुछ नहीं करने वना। रात को स्टैन एक फिल्म देख रहा होता है जिसने वो यह तरीका सीखना चाहरा था कि विमपायर को कैसी मानच। उसे तब दीन तरीकी पता चिलते हैं पहला उसे दूप में जलाकर मारना दूसरा उसके दिल को खत्म करना और तीसरा उसके सर को काट कर जिसम से अलग करना। फिल्म देखते देखते ही वो सो जाता है जिस बीच दिवार पर लगी पोस्टर में से एक लिड़की निकल कर उसके पास आजाती है जो और कोई नहीं बलके रॉक्सी थी स्टैन की आंग खुल गई थी उसे देखकर वो अभी हैरान हो ही रहा था कि तब रॉक्सी खतरनाक एंपायर में बदलकर एकदम उसे काट लीती है जिससे एक बर फिर डर कर उसकी आंग खुल जाती है कि यह उसका बुरा सपना था वाहिट जाने के लिए वो जैसे जूता पहली लगता है तो तब इसकी नजर बैठके नीचे जाती है जहां वो एंपायर चुपा हुआ था जो स्टैंड पर छपट पड़ता है जिससे दोबारा उसकी आंगुल जा दिये और हम समझ गें कि यह भी उसका सपना था और अब जाकर वो सच में जगा है जिससे साफ जाहिर था कि वो जाकते भी परिशान रहता है और सोते हुए भी डर की बजसी वो चाको अपनी साथ ल इंदर आता है जहां उसकी घर की बाहर शेरिफ आ जाती है उसकी दादा को डोरने के लिए स्टैंड शेरिफ को वहां से ग्रेजने के लिए चूट बोल देता है कि मेरी दादा अभी घर पर नहीं है जो सुनकर शेरिफ को शेक कुनी लगता है क्योंकि उनकी गाड़ी तो ग जंगल में गया था पर अभी तक वापिस नहीं आएं जिससे हम समझ पाते हैं कि शुरवात में हमने जिस आदमी को देखा था जो जंगल में डिरा हुआ बाग रहा था वो द्रसल उस फैमिली का हैड ही था जो एंपायर बंदे की वज़र सी स्टैन की शेड में ही चुपा हु स्कूल आकर स्टैन रॉक्सी से मिलता है जो से पूछती है कि तुमने अपना क्या हल बना रखा है सब ठीक तो है उनकी बात की दुरानी मार्बल वहां आकर रॉक्सी को परसे चिडाने लगता है उसने आज हदी पार कर दी थी जो चीज स्टैन से परदाश नहीं होती इसलि स्टैन आकर उसे रोक ली थी और गुसी में कियी थी कि मैं तुम्हारी बरताओं से पहले काफी परिशान हूं लेकिन आज तो तुमने हादी पार कर दी अब मैं तुम्हारी दादा के साथ मिटिंग करती सब कुछ बता दूगा वो फो नहीं उठा रही तो तबी मने की तरफ बड़ी और जब उसने देखा कि उसी तोचे से सील किया हुआ है तो वो समझ जा थी है कि अंदर जरूर कोई ना कोई तो है तब इदर स्टैन दिया जाता है जिस पर फोरण शेरिफ गंद आने ती हैं हलांकि वो उसी काफी समझाने की कोशिश करता है पर वो कुछ सबने में ही था कि तब उसकी परिशानी और बढ़ाने के लिए यहां मार्बल आ जाता है वो उसे कहता है कि मैं अपनी बेस्ती का बदला लेनी आया हूँ जितुमने सबके सामने मुझे पीटा हूँ स्टैन उसे कहता है देखो यह एक और काफी बड़े मुसीबत है तो प् अगलपन के मामले में वो सबसे आगी है स्टैन उसे रोकने के कोशिश करता है जिसके जवाब में वो कहता है कि अगर तुम बीच में आए तो मैं तुमें भी मारने में दीर नहीं करूंगा क्योंकि एकने सालों से मुझ पर इलोग जल्म कर रही है जिसका बदला मैंने आज लेकर ही रहना है वो फिर गंद क्वाइट पर मार्बल को शटकी अंदर जाने का करेता है अंदर जाने से पहली मार्बल की नजर कटे हुए हाथ पर पड़ती है अब उसे देखकर वो डर तो गया था लेकिन शटके दटों से जाना ही था वो जैसे अंदर जाता है विमपर उसे खीच कर उस पर हमला कर दीता है। इस वज़े से स्टैन अपने दोस पर काफी गुसर करनी दखता है। कि तुमने क्या किया। एक भी कसूर के जाने लिए पेशक वो मासूम नहीं है। पर उसने इतना बड़ा भी गुना नहीं किया था कि उसे मार ही डाला जाए। अब उनकी हाथा पाई में वो स्टैन तो गंसी मार कर भी होश कर देता है। और जब उसकी आँख उलती है तो अपने समने रोक्सी को पाता है। कटे हुए हाथ को देकर रोक्सी की जहन में भी कई सारे सवाल उटती है। पर उसकी किसी भी सवाल का जिवाब देने से पहले वे खतियार लेकर शट की अंदर जाता है चेक करने के लिए। जहां उसे मार्बल की लाश दिख दिए जिसे उसकी दोस्त नहीं पकड़ा हुआ था जो काफी ड्राउन लग रहा था क्योंकि अव वो भी वंपायर बन चुका था। स्टैन उसे पूछता है कि वो वंपायर जो यहां पर था कहां गया है। तब उसका दोस्त जिवाब देता है कि फिल हाल तो वो चिला गया पर तुम से अपना बदला लेने के लिए वापिस जरूर आएगा। काफी दीर हो चुकी थी वो जलनी लगता है इसलिए स्टैन उस पर कपड़ा डाल दीता है ताकि उसके जान बच सकी लेकिन तक तक वो अपना दम तोड़ चुका था क्योंकि काफी जिल गया था अब यह मसला तो हो गया था पर असली मसला अभी बाकी था और वो था पहला उसका सामना करने के लिए दोनों ने पूरी तयारी करनी थी जो वो कर सकती थी जैसे कि पूरे घर को अची से सील कर देते हैं बहुत सारी नौकतर लगड़ेया बनानी थी साथ ही दोनों गाड़ियों को भी चुपा दिया था तक कि किसी कोई शक न हो अब जैसे ही रात होती यह दोनों उसका खात्मा करने के लिए तयार बैटी थी कि तब दिर्वाजे पर मार्बल की दोनों दोस्त आ जाते हैं अग इस तरह से उनका प्लैन खराब हो गया हलांकि यह दोनों उन्हें समझाते भी हैं कि निकल जाओ यहां से पर वो उनकी एक नई सुनते और पिर तभी यहां वो विमपायर आँ ही जाता है यसी मार्बल की एक दोस्त ने देख लिया था उसका दोसरे दोस्त बात नहीं मान रहा था इसलिए वह खुदी अपनी जान बजाने के लिए यहां से बागनी लगता है पर विमपायर उसे उपर खीच कर काफी बूरी मोद बीता है क्यो विमपायर को डूरने के लिए अलगले को जाते हैं जो बनी नहीं करना जाए था क्योंकि तबी मार्बल की उस दोस्त के सामनी उसका दूसरा दोस्त आ गया था जो अब खुद भी विमपायर था फूप ने इस दोस्त पर हमला करकी इसे भी विमपायर बना दीता है और उक स सर उड़ा सके इससे पेश मार्बल के दोने वंपायर दोस्त भी जबर देस्ती अंदर गुसरी थी जिसके इसको फाइदा उठाकर स्टैन एकी गोली से दोनों को डियर कर दीता है क्योंकि गोली उसने पहने बने की मुझ में वानी थी जो आन पर होकर पिछली बने की सीने में जाकर लिखती है इस तरह से एका सर फटकर जिसम से अलग हुआ था जिसकी दूसरी का दील उधर वंपायर जैसे रोक्सी को पढ़ने वला होता है कि तब यह स्टैन आ जाता है जिसने वंपायर पर गंद आनी हुई थी पर वह इत्लत तेज था कि एक चटकी में स्टैन के प इस पर चिलाती भी आए लेकिन कुछ नहीं होता उसे बचाने के लिए स्टैन एक चाकू वंपायर की तरफ फैंक पैतों है वर वह आकर रोक्सी को हिलन जाता है चूकि वंपायर पीची हट गया था वह अब दोपारा से स्टैन को पख़ए लेता है उससे जान सी वानने के लेकिन तब रोक्सी कुलाड़े लेकर उसका सरे जिसम से अलग कर देती है जिससे अब जाकर इस शेतान की मौत होती है जिसके बाद विस पूरे ही शेट को जिदा देती है सारे पैर्च की लाशों को इसके अंदर रखकर वो दोनों बहुत खुश थे कान इदर ही खत्व ज देती है